चानक के I.S. Academy में आप सभी का स्वागत है आज हम बात करेंगे Nobel Prize 2022 में विज्ञान के छित्र में जो Nobel Prize मिल चुके हैं उनके बारे में Medicine, Physics और Chemistry में Nobel Prize दिये जा चुके हैं तीन और कैटिगरी में ये अभी आने बाकी हैं जिन पर हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे Medicine के Nobel Prize 2022 के अगर बात करें तो स्वान्ते पावो को Physiology या Medicine के Nobel Prize 2022 से सम्मानित किया गया है उन्हें यह पुरुसकार विलुप्त होमिनिन और मानव विकास के जिनोम से समंदित उनकी खोजों के लिए दिया गया है स्वान्ते पावो एक स्वीडिश आनुवंचिकी विध है जो विकासवादी आनुवंचिकी के छेतर में विशेशग्यता रखते है उन्होंने नियंडर्थाल जिनोम पर बड़े प्यमाने पर काम किया है स्वान्ते पावो के पिता सून बर्ग स्टॉम को वर्ष 1982 में मेडिसन का नॉबल पुरुसकार सयुक तुरूप से दो अन्य विग्यानिकों के साथ दिया गया था फिजिक्स के नॉबल पुरुसकार 2022 के अगर बात की जाए तो फ्रांसेसी विग्यानिक एलन एस्पेक्ट, अमेरिकी विग्यानिक जोन एफ क्लोजर और अस्ट्रेलिया विग्यानिक एटोन जिलिंगर को सही तुरूप से वर्ष 2022 के फिजिक्स के नॉबल पुरुसकार से सम्मानित किया गया है एलन एस्पेक्ट, जोन क्लोजर और एंटोन जिलिंगर ने जटल क्वांटम अवस्थाओं का उप्योग करते हुए प्रतेक ने अभूत्पूर परियोग किये हैं जहां दो कन अलग-अलग होने पर भी एक इकाई की तरह विभार करते हैं उनके परिणामों ने क्वांटम सुषना पर आधारित, नई तकनीक का रास्ता साफ कर दिया है इनको क्वांटम मेकेनिक्स के छेत्र में उनके कारे के लिए पुरुसकार दिया गया है क्वांटम फिजिक्स फिजिक्स का वो हिस्सा है जिसमें बहुत छोटे कणों यानि मॉलिक्यूल्स के बारे में जाना जाता है केमेस्ट्री के नॉवल पुरुसकार 2022 की अगर बात करें तो इस वर्षी पुरुसकार केरोलीन आर बर्टोजी, मोर्टन, मेल्डॉन और के बैरी शार्पलेस को क्लिक किमेस्ट्री और बायो और्थो गौर्नल किमेस्ट्री की विकास के लिए दिया गया है केरोलीन आर बर्टोजी, स्टैन्फोर्ड उनिवस्टी, कैलिफोर्निया, USA से जुड़े हुए है मौर्टन मैल्डॉफ, कॉपन हेगन, विश्विद्याले, डैन्मार्क से और के बेरी शापलेस, स्क्रिप्स रिसर्च, लाजोला, कैलिफोर्निया, USA से समन्दित है शापलेस ने दूसरी बार ये नॉबल प्राइस जीता है, ये भी पाचवी बार ये अभी तक हो पाया है इन तीनों साइंटिस्टों को सयुक्त रूप से क्लिक कमेस्ट्री और बायो और्थोगोनल कमेस्ट्री के विकास के लिए ये फेमस अवार्ट दिया गया है अगर हम बात करें कि क्लिक कमेस्ट्री में इन तीनों विज्ञानिकों के योगदान क्या थे तो क्लिक कमेस्ट्री की अवधार्णा के बैरी शापलेस द्वारा दी गई है इन्होंने रसायन विज्ञान में अपना दूसरा नॉबल पुरुसकार जीता है क्लिक कमेस्ट्री सरल और विश्वष नियर रसायन विज्ञान का एक रूप है जहां रियक्शन जल्दी होता है और एवांचित उप उत्पादों से बचा जाता है मौटन मेल्डोन के योगदान के अगर बात करें तो इनों ने भी क्लिक कमेस्ट्री के विकास में महतपून भूमी का निभाते हुए इसे रसायन विज्ञान के छेत्र में सर्वोचिता प्रदान की है बेरी शापलेस और मेल्डोन ने अलग-अलग कौपर की मदद से एजाइड एलकाइन साइकलोड डिशन को उत्प्रेरित किया यह एक सर्वोत्तम कैमिकल रियक्शन है जिसका अब तक व्यापक फॉर्मोस्योटिकल्स के विकास में डिएने मैपिंग और अधिक उप्यूक्त सामगरी बिनाने में किया जा रहा है कैरोलीन बर्टोजी के अगर बात करे तो इनोंने क्लिक कमिस्ट्री को एक नए स्थर्थ तक पहुचाया है उन्होंने कोशिकाओं की स्थै पर जेव अनों को गलाइकान की मदद से मैप किया उन्होंने जीवों के अंदर कारे करने वाली क्लिक अभिक्रियाओं का विकास किया जो बायो और्थोगोनल रियक्षन कोशिका के सामानने रसायन विज्ञान को भी बादित नहीं करती है बेरी शार्पलेस ने दूसरी बार ये नॉबल जीता है शार्पलेस ने दो नॉबल पुरुसकार पाने वाले पांचवे व्यक्ति के रूप में नाम अपना बना लिया है इसते पहले शार्पलेस को वर्ष 2001 में केमेस्ट्री का ही नॉबल अवार्ड दिया गया था शार्पलेस के अलावा लाइनस पॉलिंग, मेरी क्यूरी, जॉन बॉर्डिन और फेडरिक सेंगर को भी दो-दो बार नौबर पुरुसकार मिल चुका है कार्ल बैरी शार्पलेस एक अमेरिकी रसाय नग्य है जो की स्टेरियो स्लेक्टिव रियक्शन और क्लिक कमेस्टर के लिए जाने जाते हैं इसके साथ ही आज का ये टॉपिक हमारा यहीं पर समाप्त होता है हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ तब तक आप हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू सो मच दोट फोगेट तो लाइक शेर और सब्सक्राइब तो आर चैनल और प्रेस्ट बेल आइकन तो नेवर मिस इन अप्टेट